ओम शांति। सुनते हैं फिफ्थ दिसंबर 79 के अव्यक्त बापदादा के मधुर महावाक्य। आज की अव्यक्त वाणी का टाइटल है, विजय का झंडा लहराने के लिए रियलाइजेशन कोर्स शुरू करो। आज बाप दादा ने महारथी घोड़ेसवार प्यादों की स्थिति का वर्णन किया। वो क्या वर्णन किया, सुनते हैं इस मुरली से। नेक्स्ट, विजय का झंडा लहराने की मुख्य बात क्या है। नेक्स्ट, महारथी शब्द का अर्थ क्या है। और लास्टली, पुरानी दुनिया के वातावरण से कैसे उपराम रह सकते हैं। तो सुनते हैं 5 दिसंबर उनासी की मुरली, विजय का झंडा लहराने के लिए रियलाइजेशन कोर्स शुरू करो। बहुत ही अच्छी मुरली है। रियलाइज क्या क्या रियलाइज करना है आज की मुरली में सुनना। आज बाप दादा अपनी रूहानी सेना को देख रहे थे। सेना में सब प्रकार की नंबरवार स्थिति अनुसार महारथी, घोड़ेसवार और प्यादे देखे। महारथियों के मस्तक में अर्थात स्मृति में सदा विजय का झंडा लहरा रहा था। घोड़ेसवार अर्थात सेकंड नंबर, उनके मस्तक अर्थात स्मृति में विजय का झंडा तो था ही, लेकिन सदा नहीं लहरा रहा था। कभी खुशी की झलक से व निश्चय की फलक से झंडा लहराता था, तो कभी झलक और फलक की वायु कम होने के कारण झंडा लहराने की बजाय एक ही जगह खड़ा हो जाता था। तीसरे प्यादे बहुत प्रयत्न से निश्चय की रस्सी से, खुशी की झलक से झंडे को लहराने के प्रयत्न में खूब लगे हुए थे, लेकिन कहीं-कहीं कमजोरी की गांठ होने के कारण अटक जाता था, लहराता नहीं था। फिर भी खूब पुरुषार्थ में लगे हुए थे। किसी किसी का पुरुषार्थ के बाद लहराता भी था, लेकिन कुछ समय के बाद, कुछ मेहनत के बाद, इसलिए वह झलक और फलक नहीं थी। बाप दादा बच्चों की मेहनत देख दूर से सकाश भी दे रहे थे, अर्थात इशारा दे रहे थे कि ऐसे करो। कोई कोई बच्चे इशारे को देख सफल भी हो रहे थे।
लेकिन कोई कोई इतना मेहनत में बिजी थे जो इशारे को कैच करने की फुर्सत ही नहीं। वाह, भगवान के इशारे को कैच करने की फुर्सत ही नहीं। ऐसी सेना में तीनों प्रकार के योद्धा देखे। जब मेहनत से या सहज ही सबका झंडा अच्छी तरह से लहराने लगा तो झंडे के लहराने से ही विजय के पुष्पों की अर्थात बाप और बच्चों के प्रत्यक्षता के पुष्पों की वर्षा समान रौनक हो गई। बच्चे जो मेहनत कर रहे हैं उनको बाप दादा सहज साधन सुनाते हैं। अब सुनिए सहज साधन। निरंतर योगी बनने का आधार सर्व संबंधों का सहयोग। समय पर वह निरंतर विजय का झंडा क्यों नहीं लहराता है? उसका कारण क्या है? आप लोग भी फंक्शन में झंडा लहराते हो तो समय पर क्यों नहीं लहराता? कारण, पहले तो रिहर्सल नहीं करते। ऐसे विजय का झंडा लहराने के लिए मुख्य बात रियलाइजेशन नहीं है। अमृत वेले से रियलाइजेशन कोर्स शुरू करो। वर्णन तो सभी करते हो, लेकिन वर्णन करना और रियलाइजेशन करना अर्थात अनुभूति करना, उसमें अंतर आ जाता है। एक है सुनना व सुनाना कि बाप से सर्व संबंध है, लेकिन हर एक संबंधों की अनुभूति और प्राप्ति अपनी अपनी है। तो सर्व संबंधों की अनुभूति व प्राप्ति में मग्न रहो तो पुरानी दुनिया के वातावरण से सहज ही उपराम रह सकते हैं। हर कार्य के समय भिन्न भिन्न संबंध का अनुभव कर सकते हैं और उसी संबंध के सहयोग से निरंतर योग का अनुभव कर सकते हो। हर समय बाप के भिन्न भिन्न संबंधों का सहयोग लेना अर्थात अनुभव करना ही योग है। ऐसे सहज योगी व निरंतर योगी क्यों नहीं बनते हो? बाबा से भिन्न भिन्न संबंधों का सहयोग लेना ही योग है। बाबा ने कहा बाप कैसे भी समय पर संबंध निभाने के लिए बंधे हुए हैं। जब बाप साथ दे रहे हैं तो लेने वाले क्यों नहीं लेते? सहयोग लेना ही योग कैसे होता है, अनुभव करो। माता का संबंध क्या है, बाप का संबंध क्या है, सखा और बंधु का संबंध क्या है, सदा साजन के संग का अनुभव क्या है, यह अलग-अलग संबंध का रहस्य अनुभव में आया है। अगर एक भी संबंध की अनुभूति से वंचित रह गए ना, तो सारा कल्प ही वंचित रह जाएंगे, क्योंकि कल्प में अभी सर्व अनुभवों की खान प्राप्त होती है। अब नहीं तो कभी नहीं। तो अपने आप को चेक करो किस संबंध की अनुभूति अब तक नहीं कर पाए हैं।
इसी प्रकार से ज्ञान की सब्जेक्ट में जो भी पॉइंट्स वर्णन करते हो, उस हर पॉइंट का अनुभव किया है। जैसे वर्णन करते हो हम सुदर्शन चक्रधारी हैं, तो सबके दर्शन का अनुभव किया है। फिर बाबा ने कहा तो सब के दर्शन का अनुभव किस आधार से कहते हो? दर्शन अर्थात जानना, जानने वाला उस जानने की अथॉरिटी में रहता है। जैसे आजकल के शास्त्रवादी सिर्फ शास्त्र पढ़ते हैं, रटते हैं, फिर भी स्वयं को शास्त्र की अथॉरिटी समझते हैं। आप सब रटते नहीं हो, लेकिन उसमें रमण करते हो, और रमण करने वाला अर्थात मनन द्वारा स्वरूप में लाने वाला, ऐसे सदा ज्ञान की अथॉरिटी अर्थात सदा ज्ञान के हर पॉइंट के नशे में रहने वाला होगा। ऐसे हर ज्ञान की पॉइंट की अथॉरिटी अर्थात अनुभव के नशे में रहते हो। इसी प्रकार से जो धारणा की सब्जेक्ट में भिन्न भिन्न गुणों का वर्णन करते हो, तो उस हर गुण की अनुभूति की अथॉरिटी हो। स्पीकर तो हो, श्रोता भी हो, लेकिन अथॉरिटी हो। चेक करो, स्पीकर ही केवल हूं, श्रोता हूं या अथॉरिटी हूं। इसी में नंबर हो जाते हैं, फिर नंबरवार बन जाते हैं। अब महारथी की परिभाषा सुनो। महारथी अर्थात हर शब्द के अनुभव की अथॉरिटी। घोड़ेसवार अर्थात सुनने सुनाने वाले ज्यादा, अनुभव की अथॉरिटी में कम। सहज साधन क्या हुआ? रियलाइजेशन की कमी अर्थात अनुभवी मूर्त बनने की कमी। शक्ति और ज्ञान का विशेष अंतर ही है, वह वर्णन है और यह अनुभव होता है। निरंतर योगी बनने का आधार, फिर सुनिए, निरंतर योगी बनने का आधार सदा सर्व संबंधों का सहयोग लो। वाह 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 वाह, कमाल है आपकी। हाँ, अनुभवी बनो, समझा? दिन में हर संबंध समय प्रमाण याद आना चाहिए। मुरली सुनते हैं तो टीचर पढ़ा रहा है, आपको भी पढ़ा रहा है, हम भी पढ़ रहे हैं, है ना। ऐसे सुबह सुबह पिता कितना प्यार दे रहा, समय प्रमाण संबंध, दिन में फ्रेंड के रूप में सेवा करें, खुदा दोस्त और हम इकट्ठे कर रहे हैं। नुमा शाम को साजन समझ के, कभी किस रूप से कभी किस रूप से, निरंतर याद करो। अनुभव की खान को अच्छी तरह से प्राप्त करो, थोड़ा सा नहीं लेकिन सर्व प्राप्ति करो। दो तीन संबंध का, दो तीन पॉइंट का अनुभव नहीं, लेकिन सर्व अनुभवी मूर्त मास्टर आलमाइटी अथॉरिटी बनो तो सदा विजय का झंडा लहराता रहेगा। बाप का तो सर्व पर स्नेह है।
महाराष्ट्र वालों से भी स्नेह है, महाराष्ट्र वाले आए हुए हैं। महाराष्ट्र वाले सभी अनुभवी मूर्त बनना, तो महाराष्ट्र की विशेषता सब विजयी हो जाएं, क्षत्रिय नहीं तो सदा ही मेहनत में लगे रहें, लेकिन सदा विजयी। अब क्षत्रियपन के समय की समाप्ति हो गई है। अगर इस समय तक भी क्षत्रिय रहेंगे तो चंद्रवंशी बन जाएंगे, पक्का सोच लो। जिनकी अभी भी हार होती रहती है तो समझो चंद्रवंशी में जाएंगे। अब समय है ब्राह्मण अर्थात विजयी बनने का। बहुत काल का विजयी संस्कार चाहिए। अब तो समय ही कम है, तो अब से विजयीपन के संस्कार नहीं भरेंगे तो चंद्रवंशी बन जाएंगे। इसलिए अपने भाग्य की लकीर को अभी भी परिवर्तन कर सकते हो। हम्म, अच्छा, फिर बाबा ने कहा, निश्चय बुद्धि के मन की खुशी की आवाज पाना था सो पा लिया। सदा सर्व खजानों से संपन्न, अर्थात अपने को मालामाल समझते हो। जैसे बाप सदा संपन्न है, ऐसे बाप समान सभी खजानों से संपन्न हो, कोई भी खजाने में कमी नहीं। अभी तो बाबा कमी रह जाती है। <laughs> ऐसे मन से खुशी का आवाज निकलता है कि पाना था सो पा लिया। वाह वाह। मुख का आवाज निरंतर का नहीं हो सकता, लेकिन मन का आवाज निरंतर अविनाशी है। तो ये मन से आवाज निकलता है कि पा लिया है, अंदर से आता है या अभी भी समझते हो कि पाएंगे, पा रहे हैं। अटल निश्चय बुद्धि बच्चे बन गए हो। बच्चा बनना अर्थात अधिकारी बनना, कभी भी अपने में भी संशय ना आए। संपूर्ण बनेंगे या नहीं, सूर्यवंशी बनेंगे या चंद्रवंशी, सदा निश्चय बुद्धि। जैसे बाप में निश्चय वैसे स्वयं में भी निश्चय। अच्छा, ऐसे सदा विजयी, सर्व संबंधों के अनुभवों के अथॉरिटी, ज्ञान की हर पॉइंट की अथॉरिटी, हर गुण के अनुभव की अथॉरिटी, सेवा की सब्जेक्ट में ऑलराउंडर और एवरेडी, इस विशेषता की अथॉरिटी, ऐसे बाप समान श्रेष्ठ आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। अच्छा, वाह प्यारे बाबा की कैसी मुरली, कितनी प्यारी मुरली। हर संबंध का अनुभव करें, हर गुण का अनुभव करें, अनुभव की अथॉरिटी बने।
ओम शांति। आज बहुत सुंदर लाइव प्रोग्राम चल रहा है, उसे देखने के लिए ऊपर दिए गए बॉक्स को टच करें।